Bihar से एक बड़ी खबर आ रही है कि manishkashyap जो है गिरफ्तार हो चुके हैं। आप तस्वीर भी साफ तौर पर देख पा रहे होंगे, बिहार पुलिस जो है manishkashyap को गिरफ्तार कर ली है और उसे जो है न्याय हिरासत में भेजने की तैयारी चल रही है। आपको हम बता दें कि तमिलनाडु मामले में जो है चार नामजद पत्रकार के ऊपर एफआईआर हुई थी। पहले से जो है दो पत्रकार गिरफ्तार हो चुके थे। manishkashyap जो सच तक न्यूज चलाते हैं, सर्च ऑफ फाउंडेशन के नाम से, ये जो है एक बहुत बड़े यूट्यूबर हैं और ये jharkhand, bihar, यूपी आसपास के राज्य में सबसे बड़ा यूट्यूबर हैं। अगर इनका यूट्यूब चैनल की अगर फैमिली की बात करें, सब्सक्राइबर की बात करें तो लगभग चौंसठ लाख इनका जो है यूट्यूब पर सब्सक्राइबर है। फेसबुक पर लगभग लगभग चालीस लाख इनका फैमिली बन चुके हैं। आज इनका गिरफ्तारी हो चुकी है। तमिलनाडु मामले में जो है इनके आ, सोशल मीडिया पर जो है काफ़ी वीडियो जो है फर्जी वीडियो को प्रमोट किया गया था, अपलोड किया गया था, जिस संबंध में बिहार पुलिस जो है एफआईआर दर्ज करके इनके ऊपर जांच पड़ताल की है। इसके बाद जिसमें एफआईआर हुई थी, एफआईआर के बाद manishkashyap फरार चल रहे थे। जगह-जगह पर प्रशासन टीम जो है छापामारी कर रही थी, एक टीम गठित किया गया था और ये लगातार जो है सोशल मीडिया पर manishkashyap आकर जो है उप मुख्यमंत्री, बिहार का जो उप मुख्यमंत्री है तेजस्वी यादव, उनके ऊपर प्रहार करते थे। जब जो सोशल मीडिया पर आते थे कुछ न कुछ बकैती करते थे और इसके अलावा जितने भी इंटरनेशनल न्यूज़ चैनल है, सारे इंटरनेशनल चैनल पर उन्होंने बारी-बारी जाके इंटरव्यू भी दिया था। लेकिन इस वक्त की एक बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं और साफ तौर पर आप तस्वीर भी देख पा रहे होंगे जब manishkashyap का जो है गिरफ्तारी हो चुकी है। आज जो है manishkashyap के घर में सुबह जो है प्रशासन पहुंची थी और मजिस्ट्रेट की उपस्थिति में जो है उनका घर का जो है कुर्की के लिए कोर्ट जो है वारंट निकाला था और कोर्ट जो कोर्ट के आदेश के अनुसार बिहार पुलिस जो है manishkashyap का घर पर गई थी और घर कुर्की के लिए वहां पर जैसी प्रशासन पहुंची उनका घर को जो है जितना भी सामान था, जो घर कुर्की का जो कैटेगरिया होता है, जो टर्म एंड कंडीशन होता है, उनके घर का सामान जो है ट्रैक्टर के ऊपर, गाड़ी के ऊपर लादा जा रहा था। उसी बीच जो है manishkashyap को इस बात को जानकारी हुई जो प्रशासन हमारे घर तक पहुंच चुकी है, हमारे फैमिली को जो है परेशान किया जा रहा है, पूछताछ किया जा रहा है और हमारे घर में पड़े सामान को जो है जब्त किया जा रहा है। इसके बाद manishkashyap जो है बेतिया के जगदीशपुर ओपी थाना में उन्होंने अपने आप को जो है सिलेंडर कर दिया और ये सिलेंडर करने के बाद पूरे बिहार में जो है एक हुड़कंप मच गया और लोगों का जन सैलाब जो है उमड़ गई। जिस समय प्रशासन पहुंची थी manishkashyap के घर में जो घर कुर्की के लिए, उस समय का माहौल जो था काफ़ी, हालांकि वहां पर लोग उनके चाहने वाले उनके समर्थन में लगभग हजारों हजार के जनसंख्या में पहुंची थी, लेकिन प्रशासन जो है वहां पर काफ़ी जनसंख्या में प्रशासन भी मौजूद थी। घर कुर्की का कार्यक्रम चल रहा था, उसी बीच जो है बेतिया के जगदीशपुर ओपी थाना से खबर आई जब manishkashyap जो है थाने में आकर अपने आप को जो है आ, सिलेंडर कर चुके हैं और उनकी गिरफ्तारी जो है तय हो चुकी है। आपको हम पुनः बता दें कि बिहार और झारखंड के काफ़ी मजदूर जो है हमारे क्षेत्र से पलायन करते हैं, वो अलग-अलग क्षेत्र में रोजगार के लिए, काम के लिए वो बाहर निकलते हैं और उसी दौरान जो है manish kashyap के ऊपर एफआईआर हुई थी और manish kashyap जो है तमिलनाडु में जो वायरल हो रहा था वीडियो, जिसमें जो है मजदूरों को दौड़ा दौड़ा के मार मारा जा रहा था, पीटा जा रहा था, इसको जो है अपने चैनल पर उन्होंने प्रमोट किया था, उन्होंने सच्चाई दिखाने का कोशिश की थी। जब प्रशासन की जब ये अंडर में ये सारा वीडियो गया, जांच हुआ, तो ये सारा वीडियो जो है फॉल्स निकला, गलत था और ये वीडियो जो है कहीं ना कहीं एक रूम के अंदर एक्टर द्वारा बनाया हुआ निकला। इसके बाद जो है बिहार पुलिस द्वारा जो है उसके ऊपर जांच पड़ताल के बाद एफआईआर हुई थी और एफआईआर के बाद जो manish kashyap जो है वो फरार थे, क्योंकि इस संबंध में जो है बिहार पुलिस ने ट्वीट के माध्यम से भी जानकारी दिया था जब manish kashyap के गिरफ्तारी के लिए जो है टीम गठित कर दिया गया है और अलग-अलग राज्य में जो है छापामारी चल रहा है, लेकिन manish kashyap गिरफ्तार के घर में जब घर, घर कुर्की जब किया गया, घर कुर्की के दौरान manish kashyap जो है अपने आप को सिलेंडर कर दिए। हालांकि ये तमाम जो है खबरें हम आपको दिखाते रहेंगे। manish kashyap की अभी गिरफ्तारी हुई है, उनको हिरासत में लिया गया है और उनके साथ जो है बिहार पुलिस जो है एक एक वीडियो पर जो है जांच पड़ताल करेंगे और पूछताछ भी करेंगे। देखना ये होगा जो manish kashyap को जिस समय न्याय हिरासत में भेजा गया है कब तक उनको जमानत मिलेगी और उनके द्वारा बताया गया कि जिस समय हम जेल से बाहर निकलेंगे 180 दिन लगभग आपका 6 महीने के अंदर तक जो है सरकार में जो उप मुख्यमंत्री हैं तेजस्वी यादव और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जो है सरकार को गिराने का वो पावर रखते हैं। इस संबंध में जो है सोशल मीडिया पर काफ़ी जो है manish kashyap का सपोर्ट करते हुए नजर आए, जिसमें I support manish kashyap करके एक बार ट्रेंडिंग में चल रहा था, लेकिन काफ़ी लोग जो हैं manish kashyap का गिरफ्तारी के लिए जो है डीसी को, मंत्री को या उप मुख्यमंत्री को सारे लोगों का ट्वीट करते थे जे ताकि manish kashyap के गिरफ्तारी भी हो जाए। इसके अलावा manish kashyap पर कई ऐसे मामले दर्ज हैं और ये सब मामले में जो है manish kashyap फरार चलते थे और ये सारा मामला का जो जब केस का जो है हेयरिंग चालू हो चुका है और manish kashyap को कब तक जमानत मिलता है ये हमें और आपको भी देखना होगा और वो तमाम खबरें हम आपको दिखाएंगे। अभी तक के सबसे बड़ी अप टू डेट ये है जब manish kashyap गिरफ्तार हो चुके हैं और न्याय हिरासत में उसे गिरफ्तार कर जेल भेजा जा रहा है। जय हिंद।